Hello and welcome to Cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं प्याज की भाजी जो होती है, Pyaj Saag बोलते हैं, उनको बना रही हूँ। तो देखिए इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। प्याज, टमाटर, लहसुन, शिमला मिर्च और ये देखिए मिर्च है। तो मिर्च तो मैं अपने टेस्ट के हिसाब से आपको कितना तीखा पसंद है वो हिसाब से आप ले लीजिए। और लहसुन इसमें कुछ ज़्यादा ही किया है मैंने, सात से आठ कलियाँ लहसुन की की है, क्योंकि लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। जितनी भाजियाँ होती है उसमें बहुत अच्छा लगता है टेस्ट उसका। तो तेल गरम किया है मैंने, दो चम्मच तेल लेके, तो उसमें लहसुन डाल दिया, प्याज, मिर्ची, प्याज और शिमला मिर्च डाला है। मिर्ची को और टमाटर के साथ मैंने उसका प्यूरी बनाया है, तो उसको थोड़ा देर से ही डालूँगी, इसको भूनने के बाद डालना है। तो इसको अच्छी तरह से भूनना है। उसके बाद मैं इसमें चना दाल भी डालूँगी और मटर, हरा मटर जो छिलका वाला आता है वो डालिए। अभी अभी सीज़न में हरा मटर बहुत आ रहा है, तो उसको सीजनल वाला है तो सीज़न का हर चीज़ खाना चाहिए। फ्रोज़न मटर तो हमेशा हम लोग खाते ही हैं, तो अभी छिलका वाला मटर है तो उसका यूज़ करिए तो ज़्यादा बेस्ट होगा। अब छिलका वाला मटर का भी अब लास्ट हो रहा है, सीज़न तो ख़त्म होने वाला ही है, और उसके बाद तो फ्रोज़न मटर का ही समय है। तो देखिए, ये देखिए, ये छिलका वाला मटर मैंने ये छोटा कटोरी में एक कटोरी जैसा मैंने इसमें डाला है। जितना चना दाल डाला है उतना ही मटर डाला है मैंने इक्वल मात्रा में। और इसको अच्छी तरह से भूनना है। और जैसे ही ये, जैसे ही ये थोड़ा सा फूटने लगे मटर, तो बस इसमें नमक वमक डाल देना है मुझे। और नमक डालने के बाद जैसे ही अच्छी तरह से ये पक जाए तो बस यही मैंने टमाटर जो मिर्च का जो प्यूरी बनाया है वो इसमें डाल देना है। और इसमें आपको अदरक नहीं डालना है, अदरक इसमें नहीं लगता है। आपको अगर पसंद है तो क्रश करके आप डाल सकते हैं, लेकिन इसमें मैंने अदरक नहीं डाला है। भाजी में अदरक का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, इसमें सिर्फ लहसुन का ही छोंक लगता है तो अच्छा लगता है। लहसुन सिर्फ काट के आप डालिए महीन महीन। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये कुक हो चुका है। बस इसी स्टेज में मुझे ये डालना है इसका प्यूरी बना के। और जब प्यूरी बन जाएगा तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। नमक तो मैंने डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसको अच्छी तरह से भूनना है जब तक इसका तेल सेपरेट ना हो जाए। तेल सेपरेट होने तक ही आपको इसको भूनना है। और इसमें सिर्फ नमक हो गया है तो अब बस हल्दी ही लगेगा, इसमें और मसाले नहीं पड़ेंगे। और इसको बहुत अच्छी तरह से भूनना है। और ये देखिए तेल एकदम सेपरेट हो रहा है। बस इसी स्टेज में जो मैंने भाजी बनाया था काट के रखा हुआ धो धा के प्याज के, बस उसको डाल देना है इसमें। और इसको अच्छी तरह से ढक के पकाना है। और इसमें अपने पानी से ही इसको पकाना है, अलग से आपको पानी नहीं डालना है। ये देखिए हल्दी मैं डाल रही हूँ, बस इसमें नमक और हल्दी ही लगेगा। और देखिए कितनी अच्छा, कितना सुंदर कलर आ गया है इसको। और इसी तरह से बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप अगर मेरे नए चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइएगा, बेल बटन को भी क्लिक करिएगा ताकि आने वाले जितने ही वीडियो हैं आपको पहले ही उसका नोटिफिकेशन आ जाए।
और ये देखिए भाजी जो मैंने धो के रखा हुआ था उसको काट के, काटना अपने हिसाब से, आपको छोटा बड़ा जैसे काटना है उसको काट लीजिए, अच्छी तरह से धो लीजिए और देखिए डाल दीजिए। और इसको ढक के पकाइएगा, बहुत जल्दी ये पक जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है प्याज के साग को बनाने में भाजी को। और ये बहुत ही टेस्टी होती है। और ये, कभी भी साग ज़रूर खाना चाहिए, हरी सब्जियाँ खाने से बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए। बच्चों को भी खिलाइए, बड़ों को भी बड़े भी खाएंगे, बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए। बच्चे तो आनाकानी करते हैं, लेकिन अच्छी इसी तरह से बनाइए तो बच्चे बहुत प्यार से बहुत ऐसे खाएंगे। और ये देखिए पक गया है अच्छी तरह से। और इसको आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी अच्छा लगता है, रोटी के साथ भी अच्छा लगता है, पूड़ी पराठा सभी चीज़ के साथ ये अच्छी तरह से जाएगा। बस ये देखिए गर्मा गर्म बन गया है। Thanks for watching my video, bye.